अब baigan ki sabji बहुत कम लोगों को पसंद आती है, मगर कुछ बातों का ध्यान रखकर इसे यदि बनाया जाए तो ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। तो इसी क्रम में आज हम बनाएंगे achari baigan और इसमें कुछ ऐसी चीज़ें डालेंगे जिससे कि इसका स्वाद आप कभी भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए बनाते हैं achari baigan.
दोस्तों, आप लास्ट में भूल ना जाएं, इसलिए याद दिलाना चाहूँगा कि जाते जाते आप चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा अगर पहली बार आए होंगे तो, और Bell icon यानी घंटी को दबाइएगा और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा, जिससे जब कभी भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आपको पता चल जाए और आप उसे देख सकें। दोस्तों, यहाँ पर शुरुआत होगी रेसिपी की। छोटे बैगन ले लिया है हमने और इसको धुल लिया अच्छे से। अब इसको हम इस तरीके से इसमें कट लगा देंगे। पूरी तरीके से इसको अलग नहीं करेंगे, बस इसके कट्स लगा देंगे जिससे चार टुकड़ों में ये कट जाए। तो ये बैगन कट चुका है। अब इसको हमने एक बर्तन में रख लिया है। इसकी थोड़ी सी हम मैरिनेशन करेंगे, सीजनिंग। उसके लिए एक कटोरी में हम थोड़ी सी हल्दी ले लेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। अब इससे हम बैगन को मैरिनेट करेंगे। इस तरीके से बैगन लेंगे और इसके बीच में ये जो मिक्सचर है इसको थोड़ा-थोड़ा अप्लाई कर देंगे, जिससे इसमें कलर और फ्लेवर आ जाएगा बढ़िया से। तो इस तरीके से करके सारे बैगन हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से सारे बैगन हमने मैरिनेट कर लिए हैं। पाँच मिनट इसको छोड़ दें। अब इसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो कढ़ाई में यहाँ पर हम डालेंगे सरसों का तेल। जी हाँ, achari baigan सरसों के तेल में बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पे हमने लगभग डेढ़ करची के बराबर सरसों का तेल ले लिया है। तेल अच्छा गर्म हो गया, हल्का धुआं निकलने लगा है। फ्लेम को बंद कर दिया है और थोड़ा तेल ठंडा होने देंगे। ठंडा हो गया है, फिर से फ्लेम को हमने मीडियम कर लिया है। अब इसमें हम ये बैगन डाल देंगे।
और एक मिनट बाद बैगन को पलट देंगे और बैगन इसमें हम फ्राई कर लेंगे। तो लगभग तेल में ही आधे बैगन हमारे पक जाते हैं। तो ये बैगन आधा पक चुका है, अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर बैगन हमने निकाल लिए हैं। अब हम बनाएंगे इसके लिए achari masala, यानी वो मसाले जो अचार में लगते हैं। यहाँ पे हमने लिया एक चम्मच मेथी दाना, मेथी थोड़ा कम लेंगे। और यहाँ लिया है एक बड़ा चम्मच जीरा, और ये डाल दिया एक बड़ा चम्मच सौंफ, और ये डाल दिया कलौंजी एक छोटी चम्मच। कलौंजी भी थोड़ा कम ही डालेंगे। ये आधी चम्मच गई छोटी अजवाइन, इसे बढ़िया फ्लेवर आएगा। और ये डाल दिया डेढ़ बड़े चम्मच पीली सरसों की दाल। पीली सरसों से अच्छा फ्लेवर आता है, पीली सरसों ना हो तो आप काली भी ले सकते हैं। अब इसको बहुत ही लो फ्लेम पर एक मिनट लगभग भून लेंगे। लगभग एक मिनट हो गया, ये भुन चुका है। अब इसे थोड़ा ठंडा करने के बाद एक दरदरा सा पाउडर हमने बना लिया है। अब हम वही तेल लेंगे जिसमें हमने बैगन फ्राई किया था। तेल कम कर देंगे, एक करछी बराबर तेल छोड़ देंगे। फ्लेम को मीडियम कर लिया है। और यहाँ पर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन अदरक, और इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को हम इसमें गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज हल्का गोल्डन होने के बाद इसमें डालेंगे डेढ़ बड़े चम्मच धनिया का पाउडर और डेढ़ चम्मच छोटे चम्मच लाल मिर्ची का, और इसमें दो चम्मच पानी डाल देंगे जिससे मसाले जले नहीं। अब मसालों को हम लगभग एक से दो मिनट पका लेंगे। ये देखिए मसाले पक चुके हैं यहाँ पर। अब हम इसमें डालेंगे ये जो हमने बनाया था Achar ka masala, इसको डाल दिया है। अब एक से डेढ़ मिनट इस मसाले को भी पका लेंगे।
अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटे हुए टमाटर। यहाँ पर हमने दो प्याज और दो टमाटर का इस्तेमाल किया है मीडियम साइज़ के। इसमें थोड़ा सा डालेंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी से पक जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। और हम अब टमाटरों को पकाएंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। और इसे पकाएंगे हम ढक करके। लगभग दो तीन मिनट बाद टमाटर गल जाते हैं अच्छे से। तो ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दही। इससे टेस्ट जो है इसका बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच दही जो कि हमने फेंट लिया है और फेंट करके इसको डाल दिया है। अब इसको लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट इसको पका लेना है। ये देखिए दही भी पक चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे ये बैगन। इसको मिक्स करने के बाद तीन से चार मिनट बैगन को इसमें हम पकने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ से दो कप पानी, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक पहले भी है, बैगन में भी है और टमाटर में भी है, तो उसी हिसाब से नमक डालेंगे और इसको एक मिक्स देंगे और फिर से इसको छः सात मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में चलाते ज़रूर रहेंगे। लगभग छः सात मिनट बाद ये बैगन बिल्कुल तैयार है। बहुत ही बढ़िया बना है, बहुत ही टेस्टी है। इस तरीके से आप बैगन बनाएंगे तो बैगन भी फेवरेट हो जाएगा आपका। दोस्तों रेसिपी वीडियो को Like Share कीजिए, चैनल पर पहली बार आए Subscribe कीजिए, घंटी को दबाइए और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए, जिससे कि जब कभी कोई वीडियो डालें तो आपको पता चल जाए और आप देख सकें। मिलते हैं एक और वीडियो में।